फ्रेंड्स तो Jio ने भी यहाँ पे अपने कस्टमर को, अपने यूज़र को जो है न्यू ईयर का गिफ्ट अभी से दे दिया और ये गिफ्ट आपको मिलने वाला है एक दिसंबर 2021 से। क्या गिफ्ट है फ्रेंड्स, आपको पता होगा अभी कुछ एक हफ्ते पहले एयरटेल या फिर वी आई वोडाफोन ने अपने जो टैरिफ प्लान है उनको इंक्रीज़ कर दिया था 25%। बस एकलौता Jio ही ऐसी टेलीकॉम कंपनी रह गई थी जिसके प्राइस कम थे पहले जैसे, पर अब जो है उन्होंने भी ये अनाउंसमेंट कर दी है कि उनके जो टैरिफ प्लान है वो भी इंक्रीज हो जाएंगे। तो कितने परसेंट तक उन्होंने बढ़ा दिया और कौन सी ऐसी टेलीकॉम कंपनी है जो अभी आपको कम प्राइस पे बेस्ट यहाँ पे सर्विस दे रही है, तो बात करेंगे आज की इस वीडियो में। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पे आए तो बिल्कुल सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आपको टैक्स से रिलेटेड वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है भाई। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि अभी एक हफ्ते पहले यहाँ पे एयरटेल और वी आई वोडाफोन या फिर आइडिया ने यहाँ पर अपने जो टैरिफ प्लान है, जितने भी उनके प्लान हैं उन सबको जो है 25% तक इंक्रीज़ कर दिया था, जो अब लागू हो भी चुके हैं। पर वो जो Jio है, Jio के यूज़र सिर्फ ऐसे कंपनी थी Jio जिसने अभी तक जो है इंक्रीज़ नहीं किया था, पर कल की डेट में Jio ने भी अनाउंसमेंट कर दिया ऑफिशियली, अपने Twitter हैंडल से भी उन्होंने ट्वीट कर दिया, आपको साइड में स्क्रीन दिख रही होगी कि उन्होंने जो है 1 दिसंबर 2021 से उनके ये जो टैरिफ प्लान है, जो नए टैरिफ प्लान है जिसमें इंक्रीजमेंट हुआ है, वो जो है लागू हो जाएंगे एक। तो यहाँ पे उन्होंने यहाँ पे 21%, 21% तक अपने जो टैरिफ प्लान है उनको इंक्रीजमेंट कर दिया। अभी भी Jio जो है एयरटेल और वी आई से सस्ते में ही आपको डाटा दे रही है। फ्रेंड्स यहाँ पे अब बात करते हैं कि आपके लिए कौन सी जो है बेस्ट सर्विस, कौन से कम प्राइस पे आपको सबसे अच्छी सर्विस कौन दे रहा है, किसके डाटा जो है पर डे क्या होने वाला है, वो आपको जो कंपैरिजन करके यहाँ पे बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आपको स्क्रीन दिख रहा होगा तो फ्रेंड्स एक चीज़ आपको क्लियर कर दूँ, Jio ने जो है 21% इंक्रीजमेंट किया, जबकि एयरटेल और वी आई ने, वोडाफोन ने यहाँ पे 25% इंक्रीजमेंट किया और दोनों का, एयरटेल और वोडाफोन का तो सेम है, थोड़ा सा बहुत ऊपर नीचे है, पर यहाँ पे Jio का और एयरटेल वोडाफोन में बहुत अंतर है इन दोनों में। तो जैसे कि आपको बता दूं, जो आप Jio का जो पहले कराते थे 75% आपको दिख भी रहा होगा स्क्रीन पे, जो आप 75 का कराते थे 28 दिन की वैलिडिटी होती थी, और 91 अब जो है वो 91 का आपको कराना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये इंक्रीजमेंट हो गया। और उसके बाद अब यही प्लान जो है फ्रेंड्स अगर आप देखोगे एयरटेल में देखोगे तो वो 79 का था जो आप, और 28 दिन की वैलिडिटी थी, अब जो है ये 99 का आपको ये प्लान मिलेगा। इसके बाद अगर आप फ्रेंड्स बात करते हैं Jio के, तो Jio का जो टू वन टू नाइन एक सौ उनतीस का था जिसकी 28 दिन की वैलिडिटी थी, वो अब आपको 179 का मिलेगा, वन जी बी डाटा आपको मिलेगा, अनलिमिटेड वॉइस और 100 एस एम एस। तो यहाँ पे अब ये 199 जो है आपको 179 में मिलेगा, जबकि एयरटेल और जो आपका वोडाफोन है, वी आई है, उसमें 149 का जो है वो आपको 28 दिन की वैलिडिटी मिलती थी, अब वो आपको मिलेगा 179। और सेम अगर आप नीचे देखोगे एयरटेल में अगर आप देखोगे यहाँ पे 219 जो है 219 का था, दो सौ पैंसठ का मिलेगा 28 दिन की वैलिडिटी। और वहीं नीचे दो सौ टू फोर नाइन, दो सौ उनचास का अट्ठाईस दिन का वो टू नाइन्टी नाइन का मिलेगा। और सेम यही चीज़ आपको वोडाफोन में मिलेगी, पर जो Jio है, Jio अभी भी जो है यहाँ पे आपको अच्छे प्लान दे रहा है। वो 149 का आपको 179 में दे रहा है। उसके बाद वन डबल नाइन, एक सौ निन्यानवे का अट्ठाईस दिन का जो वैलिडिटी थी वो 239 का देगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आ, कहने की बात यह है कि जो Jio है वो अभी भी 21% मतलब अपने जो कस्टमर है उनको थोड़ा कम में अच्छी डील यहाँ पे दे रहा है। और फ्रेंड्स एक चीज़ आपको और बता दूँ, अगर आप Jio के कस्टमर है तो आपके लिए एक चीज़ और है कि अगर आप एक दिसंबर से पहले अपने जो पुराने प्लान है उसको रिचार्ज करा लेते हो तो आपको बेनिफिट मिलेगा। अगर आप थ्री जी बी डाटा जो भी है उसको अगर एक दिसंबर से पहले आप रिचार्ज कराते हो तो आपको बेनिफिट मिलेगा। उसके बाद अगर एक दिसंबर को आप जो कराओगे, रिचार्ज कराओगे अपने फ़ोन का, तो वो जो है न्यू प्राइस पे आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप Jio के यूज़र हैं तो यहाँ पे आपको जो है एक दिसंबर से पहले रिचार्ज करा लेना चाहिए अपना जो फ़ोन है उसको। और बाकी जो है आपको स्क्रीन पे दिख ही गया होगा कि जो प्राइस है वी आई के, एयरटेल के या फिर Jio के आपको मेंशन हो गया होगा। यहाँ पे सिर्फ अभी भी Jio जो है इन दोनों कंपनियों से कम में सर्विस प्रोवाइड कर रही है। तो फ्रेंड्स आपको इन न्यू प्राइस से कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ने वाला है, कैसा आपको लगने वाला है, तो बिल्कुल कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और कौन सा Jio, एयरटेल या वोडाफोन कौन से सिम आप यूज़ करते हो भाई और किसकी सर्विस आपको बेस्ट मिलती है, तो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो बिल्कुल वीडियो को लाइक कर देना है। चैनल पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आपको Tech से रिलेटेड वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।